Hello एवरीवन, आज हम लोग लेक्चर नंबर फोर चलने वाले हैं। आप लेक्चर नंबर थ्री तक अपलोड कर दिया गया है, कैसे हम लोग ड्राफ्टर सेट करें वो भी बता दिया गया है। आज हम लोग प्लेन का क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि स्केल आपको पढ़ाया गया तीन तरह के, PLANE SCALE और क्या था, डायगोनल स्केल, बर्नियर स्केल, और एंगल ऑफ कॉर्ड भी बताया जाएगा यहाँ पे, बर्नियर स्केल, सब सारा कुछ बताया जाएगा, बस आप बने रहें, ठीक है। तो यहाँ पहला क्वेश्चन प्लेन का ले रहे हैं। क्वेश्चन बोल रहा है construct a scale one is to four to show centimetre and long enough to measure up to five decimetre, show a distance three point seven metre. तो यहाँ पे बताया जा रहा है बाबू कि इसको जो सबसे लॉन्ग मेजरमेंट है यहाँ पे वो फाइव डेसीमीटर का लिया जा रहा है। तो आपको यूनिट याद करवाए थे और उसके बाद दो फार्मूले दिए थे। तो पहला फार्मूला था कि आर एफ है, जो यहाँ पे दिया क्या क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है आर एफ दिया हुआ है, तो आर एफ कितना है, वन इज टू फोर है, तो इसको हम लिख सकते हैं वन बाई फोर, ठीक है, आर एफ दिया हुआ है। तो लेंथ ऑफ अ स्केल इसके बाद निकालते हैं, फार्मूला पहले सीखेंगे। लेंथ ऑफ अ स्केल, तो length of a scale is equal to क्या बताए थे, याद है, R F into maximum length to be measure, maximum length to be measure, ठीक है, जो मैक्सिमम लेंथ मेजर किया जाएगा। तो यहाँ पे कितना है, आर एफ कितना है, one by four, enough to measure up to five decimetre. कहाँ तक मेजरमेंट है इसका, फाइव डेसीमीटर तक है। तो फाइव डेसीमीटर से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे, ठीक है। तो फाइव डेसीमीटर से गुना करेंगे बाबू, तो बताइए तो कि आपका जो ये स्केल है, आपका ये जो स्केल है कहाँ गया, क्वेश्चन देख रहा है, क्वेश्चन देख रहे हैं पहले आप लोग। Construct a scale one is to four so centimetre and long enough to measure up to five decimetre, so ये डिस्टेंस इस पे कितना करना है, थ्री पॉइंट फाइव मीटर का करना है। तो हम लोग फार्मूला लगाए R F is equal to one is to four यानी वन बाई फोर। तो लेंथ ऑफ स्केल क्या होता है, आर एफ इंटू जो आर एफ दिया हुआ है into maximum length to be measure. तो ये जो बोलेगा ना measure up to five decimetre, पाँच मीटर, पाँच माइल्स, जे दस बारह कुछ भी देगा, उसी को यहाँ पे क्या कर देना है, गुना कर देना है, ठीक है। तो फाइव डेसीमीटर है। अब बात रहता है कि जो आपके पास स्केल है, मेरे पास स्मॉल दो और बड़ा वाला दोनों है, छोटा वाला कॉपी पे बनाते हैं तो ये वाला यूज करते हैं, बड़ा वाला कॉपी पे बनाते हैं तो बड़ा वाला यूज करते हैं, ठीक है। तो हम ये वाला छोटे वाला कॉपी पे बना रहे हैं, आप लोग को छोटा वाला कॉपी पे नहीं बनाना है, इस तरह के ड्राइंग कॉपी ले आना है, क्योंकि असाइनमेंट चेक होगा आपके कॉलेज में, तो वहाँ पे कॉपी मांगा जाएगा तो दे दिखाइएगा ये वाला तो नहीं एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। तो ड्राइंग कॉपी को ले लीजिएगा, प्रैक्टिस के लिए ये कॉपी रख सकते हैं आप। चलिए, तो ये स्केल जो होता है वो किस में होता है, सेंटीमीटर में ना, सेंटीमीटर तो हम ड्रॉ करेंगे इसी से ना, ये है डेसीमीटर में, तो इसलिए यूनिट कन्वर्जन बताए थे आपको सबसे पहला दिन ही। तो फाइव डेसीमीटर को हम किस में, इस स्केल में ले आएंगे। तो ये स्केल कितना है, सेंटीमीटर का है ना, तो एक डेसीमीटर में कितना होता है, एक डेसीमीटर में कितना होता है, दस सेंटीमीटर होता है, आपको पता है दस सेंटीमीटर होता है। तो दस सेंटीमीटर से गुना कर देंगे तो किसमें कन्वर्ट हो गया, सेंटीमीटर में ना। इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो अब ये लाइन जो लेना है, आपका लाइन का मान आ गया बारह पॉइंट, ये स्केल का मान आ गया, लेंथ ऑफ स्केल दिया हुआ है ना, तो लेंथ ऑफ स्केल का मान कितना आ गया, बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो ये यहाँ सबसे पहले ये स्केल रखेंगे ऐसे, अब बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का एक लाइन बनाएंगे, बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का एक लाइन बना देंगे, ठीक है। बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का होता है बारह, यहाँ पे एक लाइन दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ से पाँच एम एम का, पाँच एम एम पता है कितना बोलते हैं, ये जो है ना यहाँ पे देखिए जीरो से लेके ये वाला लाइन तक, ठीक है, एक के बीच में, एक और जीरो के बीच में जो लाइन है तो ये फाइव एम एम है। तो फाइव एम एम का यहाँ से क्या कर देते हैं, वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देते हैं, और इधर से भी फाइव एम एम पे एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देते हैं। एक सेकेंड, यहाँ से भी फाइव एम एम पे वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देते हैं। लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको क्या करते हैं, मिला देते हैं, ठीक है। इसको क्या करेंगे, मिला देंगे। चलिए मिला दिए, देख लिए मिल गया। अब क्या करना है, ये कितने लेंथ में था, फाइव डेसीमीटर में था ना, तो जितना डेसीमीटर या सेंटीमीटर या माइल या फरलॉन्ग कुछ भी दिया रहेगा, तो जितना दिया रहेगा उतने पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। तो कितना फाइव है ना, तो फाइव पार्ट में इसको डिवाइड कर देंगे। अब सोचिए ज़रा कि बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपका लाइन है, अब पाँच पार्ट में डिवाइड करना है तो ये पॉइंट में आ जाएगा ना, तो पॉइंट में डिवाइड करना आपको पॉसिबल है। यही रहता, मान लीजिए कि सोलह सेंटीमीटर का लाइन रहता, सोलह सेंटीमीटर का, और चार बार में करता तो चार चार मीटर पे कर देते आसानी से। लेकिन हमको करना है बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर को पाँच पार्ट में। तो इसके लिए एक रूल बता देते हैं, हमेशा के लिए वैलिड है, कहीं भी डिवाइड करना हो तो इसी तरह से कीजिएगा। वो रूल क्या है कि इस पॉइंट से, इस पॉइंट से नब्बे डिग्री से कम एंगल का कोई एक लाइन खींचेंगे। नब्बे डिग्री से कम होना चाहिए, कोई भी एंगल रहे, मापने नहीं जाना है, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करना है। क्या करना है, नब्बे डिग्री से कोई कम हो, ठीक है, तो उतना से क्या है, एगो लाइन जहाँ तक आपका मन करे, जहाँ तक लाइन करे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कहीं तक लाइन ले लीजिएगा, कोई ये मत सोचने लगिएगा कि सर इसका लाइन कितना दूर है, तो इसका लाइन से आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब इसको क्या करना है, कंपास उठाना है, पेंसिल इस तरह से सेट करके रखना है, ठीक है, पेंसिल सेट करके रखना है। कोई भी चाप पे इसका कोई भी एक चाप ले लेना है अपने मन से, कोई भी चाप ले लेना है। इस लाइन को पहले पांच पार्ट में डिवाइड कर देना है, इस लाइन को पहले पांच पार्ट में डिवाइड करना है। कौन सा लाइन में, जो बा-, बाद में बनाए थे हम लोग, इसको पांच पार्ट में डिवाइड कर देना है।
पांच पार्ट में डिवाइड कर दिए। कई पार्ट हुआ गिनिए तो, one two three four five, पांच पार्ट में हो गया। ये लास्ट पॉइंट से, लास्ट पॉइंट से इस लास्ट पॉइंट तक क्या करेंगे, मिला देंगे। लास्ट पॉइंट से इस लास्ट पॉइंट तक क्या कर देंगे, मिला देंगे। मिला दिए। चलिए इसका नाम दे देते हैं जीरो, ठीक है। यहाँ से अभी रुक जाइए, यहाँ से यहाँ तक मिला दिए, ठीक है। अब इसके रोलर स्केल सब रखिएगा, रोलर स्केल यहाँ पे लगाइएगा, देखिएगा ये रोलर स्केल यहाँ पे लगाइएगा, इसके पैरेलल, इसके पैरेलल यहाँ पॉइंट ले गए, मिला दिए, इसके पैरेलल ले गए, मिला दिए। हाथ को उठाना नहीं है, हिलाना नहीं है, इसी के खाली दबाना है ऐसे करके, ठीक है, स्मूथली इस तरह से गए, मिला दिए, इस तरह से पॉइंट ले गए, मिला दिए। अब ये लाइन पांच पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है। सबसे पहले क्या किए थे, यहाँ से कोई एंगल ले लिए थे, इस लाइन को पहले हम पांच पार्ट में कोई भी एक चाप पे, इसको फिर घटाना बढ़ाना नहीं है, एक बार जितना हो गया ना, जितना एक बार चाप ले लिए उतना ही फिर ये जहाँ कटा वहाँ फिर रख के अगला पॉइंट काटेंगे, जहाँ कटा वहाँ रख के अगला पॉइंट काटेंगे, जहाँ कटा वहाँ अगला पॉइंट काटेंगे। इस तरह से पांच पार्ट में डिवाइड कर दिए। पहला पॉइंट से पहला पॉइंट तक मिला दिए, पहले ये दूसरे पॉइंट को इस तरह से रोलर स्केल है, रोलर स्केल है, ये पॉइंट को, ये पॉइंट को सबसे पहले मिला देना है, मिला दिए। अब इसके बाद रोलर स्केल को खाली ऐसे आगे मूव करवाना है, ये हो गया। फिर इसको आगे मूव करवाना है, जहाँ कटेगा, जहाँ लाइन आएगा वहीं ड्रॉ कर दीजिएगा, जहाँ पॉइंट आएगा वहीं ड्रॉ कर दीजिएगा, जहाँ पॉइंट आएगा ड्रॉ कर देंगे। अब क्या करना है, इसके वर्टिकली लाइन खींच देंगे, ये जितना पे पॉइंट है ना सब पे वर्टिकल लाइन खींच देंगे, सब पे वर्टिकल लाइन खींच दिए, वर्टिकल लाइन खींच दिए, वर्टिकल लाइन खींच दिए, वर्टिकल लाइन खींच दिए, हो गया। इसको मार्किंग कर दीजिए। यहाँ से हम लोग जीरो उठाते हैं, ये आगे वाला छोड़ते हैं, क्यों छोड़ते हैं अभी बता रहे हैं। यहाँ से जीरो स्टार्ट करते हैं, एक डब्बा को, एक बॉक्स को छोड़कर जीरो वन टू थ्री फोर। तो अभी आप PLANE SCALE पढ़ रहे थे, तो वहाँ PLANE SCALE में बताया गया था कि दो यूनिट में होता है, तो दो यूनिट में होता है। आपको मेजर करने के लिए क्वेश्चन दिया था, क्वेश्चन नोट कर लिए थे। क्वेश्चन क्या था कि three point seven metre show करना है, three point seven metre show करना है। तो दो यूनिट है ना बाबू, एक थ्री पॉइंट सेवन मीटर, तो यानी इधर वाला मीटर शो करेगा, देखिए थ्री पॉइंट सेवन मीटर, इसको आप कैसे लिख सकते हैं, थ्री मीटर और सात डेसीमीटर लिख सकते हैं, सात डेसीमीटर लिख सकते हैं, थ्री मीटर और सात डेसीमीटर, ठीक है। तो ये थ्री मीटर सात डेसीमीटर, तो इधर वाला मीटर शो करेगा, इधर वाला मीटर शो करेगा। आ जीरो के इधर वाला क्या शो करेगा? डेसीमीटर, ठीक है। इधर क्या शो करेगा? डेसीमीटर। इतना कंफर्म क्लियर हुआ, इतना क्लियर हो गया होगा। तो अब बताइए कि मीटर है, ये मीटर है, इधर वाला देखिए जीरो, जीरो से फोर क्या शो कर रहा है? मीटर। और जीरो से इधर वाला क्या शो करेगा? डेसीमीटर। तो बताइएगा कि एक डेसीमीटर में, एक मीटर में कितना डेसीमीटर होता है? एक मीटर में कितना डेसीमीटर होता है? दस डेसीमीटर होता है। एक मीटर में कितना डेसीमीटर होता है? दस डेसीमीटर। तो इस बॉक्स को, ये बॉक्स को, ये पहले एक मीटर था लेकिन इसको हमको डेसीमीटर में शो करना है, तो कितना पार्ट में डिवाइड करना होगा? दस पार्ट में। कितना पार्ट में? दस पार्ट में। तो इसीलिए बोले थे कि एक बार सीख लीजिए लाइन डिवाइड करने के लिए, इसको भी दस पार्ट में करना है। तो एक लाइन ले लीजिए कोई भी अपने मन से, अपने मन से कोई लाइन ले लिए, एक कंपास उठाइए, और कंपास को यहाँ पे रखना है, कोई भी चाप ले लीजिए, छोटा बड़ा, ठीक है, जितना मन हो। तो एक छोटे लीजिएगा क्योंकि दस बार में इसको काटना है ना। तो अब हिलाना डुलाना नहीं है, एक बार काट दिए, दो बार काट दिए, तीन बार काट दिए, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस बार में काट दिए। जहाँ लास्ट पॉइंट होता है तो लास्ट पॉइंट, ये इसका लास्ट पॉइंट, इसका लास्ट पॉइंट और इसका लास्ट पॉइंट क्या कर देना है? मिला देना है। इसका लास्ट पॉइंट, इसका लास्ट पॉइंट क्या कर देना है? मिला देना है। फिर उसी तरह से रोलर स्केल है ना, रोलर स्केल को घसकाना नहीं है, इस तरह से रख दिए ना, इस तरह से, इस तरह से सेट कर दिए। अब इसी को खाली आगे बढ़ाते जाना है। देखिए ये, ये ऐसे इस लाइन के सहारे रख देंगे और ये जो पॉइंट है ना यहाँ तक इसको घसका के ले जाएंगे, घसका के ले गए और इसी को सामने खींच दीजिए लाइन, ठीक है। फिर इसको आगे ले जाइए उस पॉइंट तक, और यहाँ से क्या करेंगे, इस पॉइंट से लाइन खींच देंगे, ठीक है। फिर इसको आगे बढ़ाएंगे इस पॉइंट तक, आगे से लाइन खींच लेंगे। फिर इसको ले जाएंगे यहाँ तक, खींच दिए यहाँ से। चलिए इसको बढ़ाएं यहाँ तक कर दिए, इसको बढ़ाएं यहाँ तक कर दिए, इसको आगे बढ़ाइए, ठीक है। इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, पूरा को मिला देंगे। देखिए तो इस तरह से डिवाइड हुआ है आप लोग का। अब मार्किंग कर देंगे, ये zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है, यहाँ तक लिख दिए zero point one two three four five. अब ये इतना तक हो गया ना बाबू। अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट करना है, ठीक है, डेकोरेट करना है तो उसको लिए, उसके लिए क्या करना है कि जैसे देखिएगा ये आपको जितना अब ये सब लाइन है ना, इसको भी वर्टिकली नीचे गिरा दीजिए, सब लाइन को वर्टिकली नीचे गिरा दीजिए, जितना भी लाइन था बना के ऊपर लाए हैं सब लाइन को नीचे गिरा दीजिए। तो सब लाइन को नीचे गिरा दीजिए, बहुत मज़ा आएगा ड्राइंग पढ़ने बाबू, बाबू मेरे साथ, देखिएगा कितना मज़ा आता है। अब बीच में आप डेकोरेट करना है इसको, ठीक है, एक पर्पस कोई नहीं होता, ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन डेकोरेट कर देते हैं थोड़ा अच्छा लगता है। डेकोरेट कैसे कर, करते हैं, एक लाइन एक को खाली छोड़ते हैं दूसरा में ऐसे कलर कर देते हैं, बीच में ऐसे करके स्केल से कीजिएगा, मेरा तो रफ वर्क है तो हाथे से कर देते हैं, स्केल से बढ़िया से करके ड्राइंग ऐसे कीजिएगा, ठीक है। एक हाथ छोड़े, एक घर छोड़ेंगे, एक बॉक्स छोड़ेंगे, दूसरा में इस तरह से ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। इस तरह से दिख रहा है, ऊपर नीचे थोड़ा सा खाली रहना चाहिए, है ना। इस सब में भी एक एक बॉक्स छोड़ के इस तरह से कर देंगे तो देखने में थोड़ा सा क्या लगता है, अच्छा लगता है, ड्राइंग लगता है कि ड्राइंग बनाए हैं, ठीक है। और मेजर करने में, मेजरमेंट में, पढ़ने में भी, रीडिंग करने में भी अच्छा लगता है, ठीक है। तो देखिए इस तरह से बना लिए, ये हो गया बाबू। तो ड्राइंग कंप्लीट हो गया, ड्राइंग कंप्लीट हो गया। क्या बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का स्केल था, बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आया था कैलकुलेशन करके, तो बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर को लिए मेजर कितना तक करने बोला था, फाइव डेसीमीटर तक ना, तो फाइव में पार्ट में डिवाइड कर दिए, जिसको जीरो वन टू थ्री फोर छोड़ दिए। तो इधर वाला को मीटर बोलते हैं, इधर वाला को डेसीमीटर। क्यों? क्योंकि आपका मेजरमेंट किस में करना है, three point three point seven metre में। तो एक थ्री पॉइंट सेवन मीटर है तो थ्री को मीटर बोलते हैं, सेवन जैसे आप बोलते होंगे ना वन पॉइंट फाइव रुपया है तो आप क्या पढ़ते हैं इसको, एक रुपया पचास पैसा, उसी तरह से। तो इधर वाला मीटर है, इधर वाला डेसीमीटर है, तो एक मीटर है, इधर मीटर होता है ना, तो एक बॉक्स एक मीटर बता रहा है, दूसरा बॉक्स दो मीटर बता रहा है, तीसरा तीन मीटर। तो उसी तरह से एक वो कितना था, एक मीटर था ना, तो एक मीटर को आप कितना पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि एक metre is equal to decimetre में है, एक बॉक्स एक मीटर का है, और इसमें हमको डेसीमीटर शो करना है, तो एक मीटर में कितना डेसीमीटर होता है, दस डेसीमीटर होता है, इसलिए दस पार्ट में डिवाइड कर दिए इसको। डिवाइड करने का रूल बताए, कोई एंगल लीजिए, पहले इस लाइन को दस पार्ट में डिवाइड कीजिए, लास्ट वाला पॉइंट को इस पॉइंट को मिला दीजिए, ठीक है, पैरेलली सबको मिला दीजिए। तो ये अब शो करना है इसको, इस पे three point seven metre, three point seven metre, तो थ्री देखिए कहाँ है इस लाइन मीटर दर थ्री पॉइंट सेवन मीटर में क्या है, थ्री क्या है मीटर है, और सेवन क्या है डेसीमीटर ना, तो थ्री मीटर यहाँ पे थ्री मीटर शो कर रहा है, देखिए तो थ्री मीटर शो कर रहा है यहाँ पे, कोई दिक्कत है, तो यहाँ से three metre, three point seven metre कहाँ तक होगा, कहाँ तक हो, तो इधर तो मीटर है तो थ्री तक ले लिए, सेवन कहाँ है यहाँ तक देखिए, यहाँ तक देखिए, ये दस पार्ट में है ना, तो वन पार्ट टू पार्ट, यहाँ जीरो है ना, तो इधर स्टार्ट करते हैं one two three four four five six seven, ये है सेवन डेसीमीटर ना, सेवन डेसीमीटर, ये, ये नंबरिंग उल्टा कर दिए, यहाँ जीरो है, यहाँ से कर लीजिएगा one two three four five six seven, तो देखिए इसी लाइन पे आ गया सेवन वाला, सेवन वाला इस लाइन पे आ गया, तो यहाँ तक होगा, ठीक है, इस लाइन से यहाँ तक, तो ये मापा आ गया आपका कितना थ्री पॉइंट सेवन मीटर, ठीक है, थ्री पॉइंट तीन मीटर इधर से और सेवन डेसीमीटर इधर से, तो ये टोटल लाइन यहाँ से यहाँ यही हुआ 3.7 सेंटीमीटर। तो इसका कहने का मतलब यही होता है, सो ये डिस्टेंस 3.7 मीटर, तो 3 मीटर इधर से और 7 डेसीमीटर इधर से, तो यहाँ से यहाँ का लाइन, इसका नेमिंग कर देते हैं, ए से बी का लाइन कितना है, 3.7 सेंटीमीटर का है। तो I hope समझ आया होगा बाबू। हम लोग कल देखेंगे दूसरे क्वेश्चन पे, ठीक है। एक दो तीन क्वेश्चन करवा देंगे, फिर बाकी होमवर्क दे देंगे, आप खुद करते रहिएगा, कोई दिक्कत, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, और अपना प्यार देते रहिए, सपोर्ट करते रहिए, ठीक है। जितना ज़्यादा आप सपोर्ट करेंगे उतना बेटर क्वालिटी आपके लिए लाएंगे हम, ठीक है। तो thank you so much बाबू यहाँ तक बने रहने के लिए।